राम राम जी सारिया ने, मैं मोहित आप सबका के था Jobs Target यूट्यूब चैनल पर एक बार फिर से स्वागत करता हूं। तो भाई आज भाई मैं आप लोगों का जो सबसे मेन इंपॉर्टेंट एग्जाम जिसकी वैकेंसी निकल चुकी है एसएससी कांस्टेबल या फिर SSC GD constable 2021 vacancy, जिसके ऊपर सभी बच्चों का फोकस है भाई। ठीक है, कुल पद आपके चालीस हजार से भी अधिक पद निकलेंगे इसके अंदर। ठीक है, 25 मार्च से आपके 25 मार्च से आपके फॉर्म भरने शुरू हो जाएंगे, 25 मार्च से 10 मई तक। ठीक है, 25 मार्च से 10 मई तक आप लोगों के फॉर्म भरने शुरू हो जाएंगे। और आज की वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को ये बताने वाला हूं कि आप इस एग्जाम की तैयारी कैसे करोगे, क्या इसका सिलेबस है और 10वीं पास इसकी, और आपको एज भी बताऊंगा। कई लोगों के मन में यही डाउट है भाई इसकी एज कितनी, हम फॉर्म भर सकते हैं या नहीं भर सकते। तो इसकी योग्यता कितनी है, योग्यता है इसकी 10वीं पास। जो आपके पास क्वालिफिकेशन होनी चाहिए वो क्या है, टेंथ पास इसकी क्वालिफिकेशन होनी चाहिए। अगर आपने 10वीं की हुई है तो आप इस फॉर्म को भर सकते हो भाई। SSC GD constable चालीस हजार से ज्यादा पद हैं। ठीक है, मौज हो जाएगी अगर सरकारी नौकरी लग गई तो। 25 मार्च से 10 मई तक फॉर्म भरे जाएंगे, अगस्त के अंदर आपका एग्जाम होगा। ठीक है भाई, और ये एसएससी के द्वारा लिया जाने वाला आखिरी एग्जाम है। उसके बाद आपके जो सितंबर से जो एग्जाम होंगे वो सीईटी के माध्यम से होंगे। न्यूज़पेपर के अंदर न्यूज आई हुई थी, टेलीग्राम ग्रुप के अंदर डाल दूंगा, डिस्क्रिप्शन के अंदर लिंक है। तो देखो भाई इसकी एज कितने मांगते हैं, एज है भाई इसकी 18 से 23 साल। 18 से 23 साल है जनरल कैटेगरी के लिए। जनरल कैटेगरी के लिए उम्र कितनी होनी चाहिए आपकी, 18 से 23 साल। और जो अन्य कैटेगरियां हैं उनके लिए एज रिलैक्सेशन एससी या एसटी के लिए, एससी या एसटी के लिए 5 साल, ओबीसी के लिए 3 साल। ठीक है, ये आपकी एज रिलैक्सेशन मतलब इतनी छूट और दे देंगे। ठीक है भाई, एक्स सर्विसमैन के लिए भी 3 ही साल है, और शायद मेरे हिसाब से ओबीसी के लिए 2 साल है, एक्स सर्विसमैन के लिए भाई 3 साल। ठीक है, ये आपको एज रिलैक्सेशन मिलेगी। तो अब बात आती है भाई, आपको उम्र का भी पता चल गया कितनी उम्र है, 18 से 23 साल, क्वालिफिकेशन क्या होनी चाहिए, 10वीं पास। तो अब आप इसके सिलेबस के बारे में पढ़ेंगे, मैं आप लोगों को यह भी बताऊंगा इसकी तैयारी कैसी करनी है। सिलेबस क्या रहेगा आपका इसका, रीजनिंग देखो आपका पैटर्न क्या रहेगा इसका, 4 पार्टों के अंदर आपका एग्जाम डिवाइड होगा। ठीक है, 4 पार्टों के अंदर आपका जो एग्जाम है वो अलग अलग भागों के अंदर बटा हुआ है, जिसके अंदर मैथ 25 नंबर का आएगा, 25 क्वेश्चन आएंगे। रीजनिंग भी 25 नंबर की आएगी, 25 क्वेश्चन आएंगे। जीके या जीएस, करंट अफेयर वगैरह ये सारा का सारा मटेरियल एक के अंदर आएगा, जिसके अंदर ये भी 25 नंबर के आएंगे और 25 ही क्वेश्चन आएंगे। और इंग्लिश हिंदी है, ये भी आपकी 25 नंबर की आएगी और 25 ही क्वेश्चन आएंगे। कुछ पर्सन मतलब कई लोगों के मन में डाउट है केवल इंग्लिश ही आएगी या केवल हिंदी आएगी, तो इसके अंदर ऐसे भाई दस एक परसेंट तो दस, बारह, तेरह परसेंट तो इंग्लिश के आएंगे और दस, बारह, तेरह ही हिंदी के आएंगे भाई, ठीक है। ये बात आ गई सबके समझ में। तो कुल मिलाकर आपका टोटल सौ नंबर का पेपर होगा और नब्बे मिनट यानी कि आपको डेढ़ घंटे का टाइम मिलेगा एग्जाम करने के लिए, ठीक है। जो ऐसे और एसएससी के जैसे और एग्जाम होते हैं लाइक आपका एसएससी सीजीएल सीएचएसएल, उनके अंदर सिर्फ साठ ही मिनट मिलती है एग्जाम करने के लिए, इसके अंदर आपको नब्बे मिनट मिलेगी, डेढ़ घंटे का, तो गोल्डन चांस है भाई, ठीक है। भीड़ भी बहुत ज्यादा होगी, कंपटीशन भी बहुत ज्यादा होगा। रीजनिंग का सिलेबस के अंदर क्या है, लगभग सभी को पता है, जो जनरल सिलेबस होते हैं एसएससी के वही है। रीजनिंग के अंदर वही ब्लड रिलेशन, रक्त संबंध बोलते हैं, जैसे क्लॉक एंड कैलेंडर, कैलेंडर वाले सवाल मैंने कल की वीडियो के अंदर करवाए थे, क्यूब और डाइस, मिरर इमेज, ठीक है। ये आपके रीजनिंग के अंदर जनरल टॉपिक है। और टॉपिक ये भी आते हैं, जैसे कि कुछ लिख दिया दो चार छह, फाइंड मिसिंग नंबर, यहाँ पर क्या आएगा, इस प्रकार के क्वेश्चन भी आते हैं रीजनिंग के अंदर, ठीक है। ये जनरल टॉपिक है आपके। उसके बाद में मैथ के अंदर क्या क्या आएगा, नंबर सिस्टम आएगा आप लोगों का, प्रतिशत, परसेंटेज, अनुपात आएगा, रेशियो, समय, चाल और दूरी, टाइम, स्पीड एंड डिस्टेंस आएगा, लाभ हानि, प्रॉफिट एंड लॉस, ब्याज, सिंपल इंटरेस्ट, कंपाउंड इंटरेस्ट, साधारण ब्याज, चक्रवृद्धि ब्याज, दोनों प्रकार का ब्याज आएगा, समय और कार्य, वर्क एंड टाइम, ये सब भी आएगा, ठीक है भैया। आप लोगों का मैथ का वो रहेगा। और इंग्लिश और हिंदी के अंदर क्या आएगा, सेंटेंस फॉर्मेशन, और आपके वो भी आएंगे, क्या नाम है उसको बोलते तो हैं वो कंप्रहेंशन, ठीक है, जिसके अंदर से आपको क्वेश्चन छाटने होते हैं। पैराजम्बल्स आएंगे, हिंदी के अंदर विलोम और पर्यायवाची आएंगे, ठीक है, और भी आएगा आदि आदि लिखा हुआ था। और आपका जो जीके या जीएस है उसका क्या टॉपिक रहेगा भाई, जीके की आप कोई भी मतलब सारा भारत का इतिहास, राजनीति, नागरिक शास्त्र सब कुछ आना चाहिए। करंट अफेयर के अंदर डेली न्यूज़पेपर पढ़ो या फिर यूट्यूब पर बहुत ज्यादा करंट अफेयर पढ़ाने वाले अध्यापक हैं, वहां से आप करंट अफेयर की तैयारी कर सकते हो। जनरल साइंस भी इसी के अंदर आएगी, ठीक है भाई। तो ये आप लोगों का सिलेबस रहेगा, ठीक है, जो मैंने आप लोगों को सिलेबस बता दिया है। अब बात आती है, सारा का सारा सिस्टम हो गया है, अब बात आती है आप लोग इसकी तैयारी करोगे कैसे, ठीक है, कैसे आप मतलब कितना पढ़ना पड़ेगा, कितनी तैयारी करके, अभी बहुत दिन पड़े हैं आपके पास, बहुत टाइम पड़ा है, अप्रैल मई जून जुलाई अगस्त, चार से पांच महीने पड़े आप लोगों के पास खाली, ठीक है। तो चार से पांच महीनों के अंदर आप लोग कैसे तैयारी कर सकते हो, कैसे आप लोग सिलेक्शन ले सकते हो। सारे बच्चों का तो सिलेक्शन होगा नहीं भाई, ठीक है, जो मेहनत करेगा उसी का सिलेक्शन होगा, तो वो सब बताऊंगा मैं आज। देखो भाई आप लोगों को तैयारी कैसे करनी, जीके आप लोगों को मैं बुक भी बताऊंगा भाई कौन सी बुक पढ़नी है, कैसे पढ़नी है। जो आप जीके जीएस की जो तैयारी करते हो ना, आप लोगों को तैयारी करनी नहीं आती। आप जैसे अब एग्जाम की तैयारी शुरू करोगे, आप सिर्फ GK GS GK GS GK GS पूरे दिन जीके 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 ही पढ़ेंगे, जीके ही, खुद भी जीके बन जाते हो। अरे पूरे दिन जीके नहीं पढ़नी, जीके को सिर्फ आप डेढ़ घंटा दीजिए पूरे दिन में, ठीक है। यूट्यूब वगैरह से अगर आप लोग जीके मतलब सिर्फ मेन पॉइंट्स पढ़ना चाहते हैं तो आप यूट्यूब से पढ़िए जीके। वैसे मैं प्रेफर करूँगा आप लोग बुक से ही पढ़िएगा जीके, ठीक है। इंडिया जीके आप कोई भी बुक ले लीजिए। कई कहते हैं लूसेंट की बुक ले लो भाई, लूसेंट की बुक बेस्ट है, लेकिन इतना मटेरियल याद नहीं होता बच्चों के। लूसेंट की बुक के अंदर बहुत डीप के अंदर मटेरियल दे रखा है, इतना मटेरियल याद नहीं हो पाता। तो इस मटेरियल को मैं याद करने की कल एक वीडियो बना के बताऊंगा आपको, लूसेंट की बुक के क्वेश्चन आप लोगों को कैसे याद करने हैं, ठीक है। मतलब आप लोग कैसे याद करोगे लूसेंट की बुक के कैसे नोट्स बनाने। जीके के मैं आप लोगों को पहले बता बता देता हूँ, नोट्स बना के पढ़िएगा, खुद से पढ़िएगा तो ज़्यादा बेनिफिशियल रहेगा, ठीक है। और मैथ, मैथ भाई आप किसी की भी यूट्यूब चैनल से पढ़ सकते हो, मैथ मेरे वाले से भी पढ़ सकते हो। ये सारे के सारे टॉपिक करवाए जाएंगे आप लोगों को। जनरल क्वेश्चन आते हैं, कोई उलझा पुलझा वाले ज़्यादा डीप में क्वेश्चन नहीं आते मैथ के, ठीक है, जनरल क्वेश्चन आते हैं। रीजनिंग भी आप किसी भी चैनल से पढ़ सकते हो, मेरे वाले से भी पढ़ सकते हो। इंग्लिश हिंदी की भी आपको एक बुक लेनी पड़ेगी, कंपटीशन की इंग्लिश हिंदी की एक बुक लेनी पड़ेगी। मैं प्रेफर करता हूँ केडी कैंपस को भाई, केडी कैंपस की एक बुक आती है इंग्लिश की, आप लोग उसे ले आ सकते हो, बहुत अच्छे से उसके अंदर इंग्लिश समझाई हुई है। और भाई आप मैथ की भी कोई भी बुक ले आ सकते हो, मैथ की मैं प्रेफर करूँगा आप आर डी शर्मा की बुक ले आना, ठीक है। आर डी शर्मा की बुक बेस्ट रही आप लोगों की प्रैक्टिस के लिए। ये बुक किन लोगों के लिए बेस्ट है, जो प्रैक्टिस कर रहे हैं, ठीक है। सवाल मैं आप लोगों को यहाँ पर कराऊंगा, प्रैक्टिस आप लोगों को इसके अंदर से करनी है, ठीक है। प्रैक्टिस अच्छी हो जाएगी तो मैथ की तैयारी फुल हो जाएगी। तैयारी आज से ही शुरू कर दो, इंतजार मत देखो, वरना सुपड़ा साफ होते हुए देर नहीं लगेगी। और टाइम टेबल देखो भाई आप लोगों को कैसे बनाना है, सोशल मीडिया से दूर रहना। पूरे दिन के अंदर आप लोग मतलब एक फिक्स कर लो भाई, पूरे दिन के अंदर मैं सिर्फ एक घंटा दूंगा सोशल मीडिया को, उसके अंदर से 12-12 मिनट या 13-13 मिनट के अंदर पार्ट डिवाइड कर लो। जैसे भाई 12 मिनट मैंने इंस्टाग्राम चला लिया, 12 मिनट फेसबुक चला ली, 12 मिनट व्हाट्सएप चला लिया, 12 मिनट उससे महिला मित्र से बात कर ली। तो इस प्रकार से 12-12 मिनट के अंदर आप आपके पूरे टाइम टेबल को डिवाइड कर सकते हो। भाई कभी भी मतलब 2 घंटे पढ़ लिए, उसके बाद 12 मिनट मतलब कुछ भी चला लिया, व्हाट्सएप, इंस्टाग्राम, फेसबुक जो भी है, ठीक है। लेकिन आपके साथ क्या होता है इसका उल्टा, 12 मिनट पढ़ लिए, बाकी का सारा टाइम हम्म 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 हाँ हाँ महिला मित्र आड़ा हूं मैं, हाँ महिला मित्र यहाँ पर हूं मैं, ठीक है। तो भाई इन कामों के अंदर अपने टाइम को वेस्ट ना करें। आप लोगों को अगर एग्जाम क्रैक करना है तो इन इन कामों के अंदर टाइम वेस्ट ना करें, ज़्यादा से ज़्यादा फोकस अपना पढ़ाई पर करें। मतलब आप अगर सुबह 9 बजे भी पढ़ना शुरू कर दोगे तो 9 से 12, 9 से 12, 10, 11, 12, 3 घंटे आप लोग आराम से मैथ पढ़िए, ठीक है। उसके बाद 12 से 1 बजे तक आप लोग रेस्ट कीजिए। 1 बजे आप लोग जीके पढ़िए, 1 से लेकर 2:30 बजे तक 1.5 घंटा। उसके बाद आप फिर 1 घंटे रेस्ट कीजिए। उसके बाद फिर आप डेढ़ तो डेढ़ घंटे इंग्लिश पढ़िए, ठीक है, आराम से पाँच से साढ़े छः बजे तक पढ़ लीजिए। उसके बाद खाना खुना खाइए खाइए आराम से। उसके बाद आपके पास जो भी टाइम बचता है, आठ से दस या फिर नौ से दस, एक घंटे आप लोग आराम से रीजनिंग को दे सकते हो। रीजनिंग के ऊपर आप एक घंटे से ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करें, ठीक है। रीजनिंग के ऊपर जो एक घंटे से ज़्यादा टाइम वेस्ट करता है मैं उसे मूर्ख समझता हूँ। तो इस प्रकार से आप अपने टाइम टेबल को डिवाइड कर सकते हो और अच्छे से तैयारी कर सकते हो। अभी आप मान के चलिए आपके पास सिर्फ तीन ही महीने हैं, चौथे महीने के अंदर तो आपको सारे सिलेबस की रिवीजन करनी है, आराम से पेपर क्लियर कर सकते हो अगर आप मन लगा के तैयारी करोगे। लेकिन सोचते क्या हो, पेपर आएगा उससे एक महीने पहले तैयारी करनी शुरू करेंगे, ऐसे तैयारी कभी भी नहीं होगी और ना ही कभी एग्जाम क्लियर होगा, ठीक है भाई। तो आप लोगों को देखो मैंने बता दिया भाई सफलता का सूत्र, ठीक है। महिला मित्र बनाओ, कोई परेशानी नहीं, क्योंकि भाई आप लोगों की भी ये ज़रूरत है, ठीक है। हर एक उम्र के अंदर हर एक ज़रूरत होती है और हर एक मतलब उसके अंदर, इसके अंदर आप लोगों की कोई गलती नहीं है भाई, अंदर से ही मतलब हार्मोन्स ऐसे होते हैं भाई जिससे आपके अंदर ऐसा होता है, ठीक है। तो महिला मित्र बनाओ, कोई दिक्कत नहीं है, बातचीत करो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन आप उस काम को ज़्यादा प्रेफरेंस ना देते हुए अपने जो पढ़ाई वाला काम है उसको ज़्यादा प्राथमिकता दो, महिला मित्र को ज़्यादा प्राथमिकता दो, दो भाई, पढ़ाई को छोड़ दो एक बार के लिए, ठीक है। आना क्या है घूम फिर के वही सरकारी नौकरी पर मामला आना है। महिला मित्र का बाबू क्या कहेगा, महिला मित्र का पिताजी क्या कहेगा, भाई मुझे तो लड़का सरकारी नौकरी वाला चाहिए, सरकारी नौकरी आप लोगों के पास होगी नहीं, फिर वापिस ही जिस पोजीशन पर पहले थे घूम फिर के उसी पर आ जाओगे। और अगर पढ़े सरकारी नौकरी मिली तो महिला मित्र भी अपनी ही होगी, ठीक है भाई। तो मन लगा के पढ़ाई करो, ये सारे के सारे टॉपिक आप लोगों को कवर करवाए जाएंगे और सिलेबस बता दिया, पैटर्न बता दिया, सब कुछ बता दिया है। सभी को नमस्कार।